हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 12.1 का Question number 1। तो Question number 1 क्या कहता है, there are 20 girls and 15 boys in a class. तो गर्ल्स कितनी है, यहाँ पे हम लिख लेते हैं पहले ही। गर्ल्स जो दे रखी हैं वो 20 दे रखी हैं, और बॉयज़ कितने दे रखे हैं, बॉयज़ जो दे रखे हैं वो हैं 15। ठीक है, अब यहाँ पे दो पार्ट दे रखे हैं। पहले पार्ट में कहता है what is the ratio of number of girls to the number of boys. तो हमें Ratio फाइंड आउट करना है। अब यहाँ पे Ratio में ऊपर क्या लिखेंगे, नीचे क्या लिखेंगे, तो यहाँ पे देखा गर्ल्स पहले दे रखा है, फिर to the number of boys, boys बाद में दे रखा है, तो गर्ल्स को ऊपर लिखेंगे, बॉयज को नीचे लिखेंगे। तो यहाँ पे जो Ratio लिखेंगे वो किस तरह से आएगा, गर्ल्स अपॉन बॉयज। तो गर्ल्स हमारी कितने दे रखी हैं, 20, बॉयज कितने दे रखे हैं, 15। अब यहाँ पे जब Ratio लिखते हैं तो हम सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखते हैं, तो यहाँ पे हम इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कर लेंगे। यहाँ पे क्या करेंगे, ये तो 2 से डिविजिबल है लेकिन ये नहीं है, और अगर हम दोनों में देखें तो ये दोनों 5 से डिविजिबल है। तो यहाँ के क्या, तो यहाँ पे क्या करेंगे, 5 4 जा 20, 5 3 जा 15, तो ये Ratio आ जाएगा फाइव रे, फोर Ratio थ्री। तो इसका मतलब क्या हुआ कि 4 लड़कियों पे 3 लड़के हैं क्लास में, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे आंसर 4 Ratio 3। अब आते हैं हम बी वाले पार्ट पे। तो बी वाला पार्ट क्या दे रखा है, what is the ratio of number of girls to the total number of students in the class. अब हमें गर्ल्स दे रखी हैं, बॉयज दे रखा है, लेकिन टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट नहीं दे रखा है, तो हम इसको अपने आप फाइंड आउट करेंगे। क्लास में गर्ल्स और बॉयज ही होते हैं, तो टोटल स्टूडेंट्स कितने होंगे, इन दोनों को हम ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे 0 प्लस फाइव फाइव आ जाएगा, टू प्लस वन थ्री आ जाएगा, तो टोटल आ जाएंगे 35। तो अब हम Ratio फाइंड आउट कर लेते हैं। तो Ratio किस तरह से फाइंड आउट करेंगे, यहाँ पे जो गर्ल्स दे रखी हैं उसको ऊपर लिखेंगे और जो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं उनको हम नीचे लिखेंगे। गर्ल्स कितनी है, तो यहाँ पे गर्ल्स जो दे रखी हैं वो है 20, तो यहाँ पे 20 लिखेंगे। टोटल स्टूडेंट कितने हैं, 35, तो यहाँ पे 35 लिखेंगे। अब यहाँ पे ये तो 2 से डिविजिबल है लेकिन ये 2 से डिविजिबल नहीं है, 3 से ये डिविजिबल नहीं है, ये भी डिविजिबल नहीं है, 4 से ये डिविजिबल है लेकिन ये नहीं है, 5 से दोनों डिविजिबल है, तो 5 से डिवाइड कर लेते हैं। 5 4 जा 20, 5 7 जा 35, तो यह आ जाएगा 4 Ratio 7। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, 4 Ratio 7, ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।